सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। तो कैसे हैं सभी लोग? ठीक है, आवाज आ रही हो तो एक बार बता दीजिए मुझे। तो स्वागत है सभी लोगों का आपके अपने परिवार Super 50 में। तो साथियों, हम बात कर रहे थे करंट अफेयर्स की और लास्ट क्लास में मार्च जो महीना था उसके काफी इंपॉर्टेंट मुद्दों के बारे में हमने पढ़ा था। उसी क्रम में हम यहाँ आगे बढ़ेंगे और आज सबसे पहले जो बात करेंगे वो किसके करेंगे, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस शहर में सुशासन सम्मेलन का उद्घाटन किया है। तो पहला प्रश्न है कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस शहर में सुशासन सम्मेलन का उद्घाटन किया है। तो फटाफट से बता दीजिए इसका जो राइट आंसर है। पहला ऑप्शन आपके पास हैदराबाद, दूसरा है भोपाल, तीसरा है शिमला और चौथा है गांधीनगर। तो इसका राइट आंसर है भोपाल। तो ध्यान रखना, केंद्रीय मंत्री जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह है तो उनके द्वारा किसका सुशासन सम्मेलन, सुशासन सम्मेलन, तो इसका उद्घाटन किया गया 6 मार्च 2023। और ध्यान रखना कितने दिवसीय है, दो दिवसीय सम्मेलन था ये। कितने दिवसीय सम्मेलन था? दो दिवसीय सम्मेलन था। 6 और 7 मार्च को इसका आयोजन हुआ और उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। और डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो केंद्रीय कार्मिक लोक कल्याण एवं पेंशन राज्य मंत्री, तो केंद्रीय कार्मिक लोक कल्याण एवं पेंशन राज्य मंत्री जो हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उनके द्वारा कहां पर? भोपाल में। तो इसका आयोजन कहां पर हुआ है? भोपाल एमपी में। तो भोपाल एमपी में इसका उद्घाटन किया गया है। 6 और 7 मार्च को इसका आयोजन हुआ। कितने दिवसीय था ये? दो दिवसीय। तो फटाफट से नोट कीजिए, सुशासन सम्मेलन।
फटाफट से नोट कर लीजिए और जिन्होंने नोट कर लिया हो वो कमेंट सेक्शन में फटाफट से थंब इंप्रेशन भेज दें। चलिए तो नोट कर लिया होगा सबने। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट है भारत के नए लेखा महानियंत्रक। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, लेखा महानियंत्रक जिसको कहते हैं सीजीए। सीजीए तो कंट्रोलर जनरल अकाउंट्स जो होता है, लेखा महानियंत्रक सीजीए कहते हैं। सीएजी नहीं, सीएजी साथियों अलग होता है। सीएजी जो नियंत्रक है, महालेखा परीक्षक होता है, वो अलग होता है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो भारत के नए लेखा महानियंत्रक किसे नियुक्त किया गया है? भारती दास, संजीव शंकर दुबे, सोमानी बर्मन या फिर गिरीश चंद्र मुर्मू। तो राइट आंसर बताइए फटाफट से इसका। तो देखो बहुत से लोग यहाँ पर आंसर कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए भी बता रहे हैं कुछ, और ये भारती दास है, भारतीय नहीं। तो इसका राइट आंसर है संजीव शंकर दुबे, एस एस दुबे। तो एस एस दुबे नोट कीजिए, एस एस दुबे भारत के, भारत के ध्यान रखना क्या बन गए हैं, भारत के नए सीजीए बन गए हैं। सीजीए का मतलब लेखा महानियंत्रक, सीएजी अलग होता है ध्यान रखना, भारत के नए सीएजी सीजीए। और कौन से बने ये? 28 में। कौन से बने हैं? 28 में। ध्यान रखना 27 में, 27 में कौन थी? भारती दास। 27 में कौन थी? भारती दास। तो उनका स्थान लिया इन्होंने। तो इन्होंने किसका स्थान लिया है? भारती दास का स्थान लिया है, जो भारत की कौन सी 27वीं क्या थी? सीजीए थी। अब बात करें किसकी? लेखा महानियंत्रक, लेखा महानियंत्रक। तो लेखा महानियंत्रक और सीएजी जो नियंत्रक है, महालेखा परीक्षक है, वो पहले एक ही हुआ करते थे, लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में इसे सीएजी से अलग किया गया। तो पहले भारत में सीजीए अलग नहीं हुआ करता था, सीएजी और सीजीए दोनों एक ही हुआ करते थे, लेकिन 1976 में क्या किया गया कि इस सीएजी को, सीजीए को किससे अलग किया गया? सीएजी से अलग किया गया, यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से लेखा महानियंत्रक को अलग कर दिया गया। लेखा महानियंत्रक ध्यान रखना केंद्र सरकार का, और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहां पर, केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार का प्रधान लेखाकार होता है, या आप ये भी कह सकते हो केंद्र सरकार का प्रधान लेखा सलाहकार भी होता है। तो केंद्र सरकार का प्रधान लेखाकार या प्रधान लेखा सलाहकार भी आप इसको कह सकते हो। और इसका इंपॉर्टेंट काम क्या होता है? केंद्र के लेखे, लेखे मतलब केंद्र के जो अकाउंट्स होते हैं, तो केंद्र के लेखे अकाउंट्स तैयार करता है। तो केंद्र का लेखा प्रधान लेखाकार होता है या लेखांकन मामलों का प्रमुख होता है, ये भी कह सकते हो आप। तो अभी ध्यान रखना, भारत के नए सीजीए कौन बन गए हैं? S S Dubey. तो नोट कर लीजिए, एस एस दुबे कौन से बने ये? 28 में। किसके स्थान पे बने हैं? भारती दास के स्थान पर। लेखा महानियंत्रक के पद की बात करें हम तो 1976 में इसे किससे अलग किया गया था? सीएजी, क्योंकि पहले नियंत्रक और महालेखा परीक्षक एक ही हुआ करते थे, 1976 में अलग अलग हुए हैं। ये केंद्र सरकार का प्रधान लेखाकार या लेखांकन मामलों का प्रमुख होता है, आप ये भी लिख सकते हो, या लेखा सलाहकार होता है। केंद्र के लेखों को तैयार करता है ये, ये इसका इंपॉर्टेंट क्या होता है? कार्य होता है। फटाफट से नोट कर लीजिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट है हर पेमेंट डिजिटल अभियान किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो एक इंपॉर्टेंट अभियान है जो चर्चा में रहा है, हर पेमेंट डिजिटल अभियान वित्त मंत्रालय द्वारा, आरबीआई द्वारा, नाबार्ड द्वारा या फिर एसबीआई के द्वारा। तो जो राइट आंसर है फटाफट से बता दीजिए, हर पेमेंट डिजिटल अभियान किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। तो यदि बात करें अपन किसकी, हर पेमेंट डिजिटल अभियान, तो हर पेमेंट डिजिटल अभियान ध्यान रखना किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आरबीआई द्वारा लॉन्च, आरबीआई द्वारा लॉन्च। उद्देश्य क्या है इसको? उद्देश्य इसका नाम से समझ में आ रहा है, हर पेमेंट डिजिटल यानी कि डिजिटल जो लेन देन है जो लगातार भारत में जिसको बढ़ावा दिया जा रहा है, आप फोन पे, गूगल पे ये सब यूज करते हो तो ये किसका रूप है? डिजिटल लेन देन का ही रूप है। तो सीधा सा मतलब है, उद्देश्य है इसका डिजिटल, डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देना। तो ये इसका क्या है? उद्देश्य है। और यदि बात करें इसका विषय क्या रखा गया, इसका विषय रखा गया डिजिटल भुगतान को खुद भी अपनाएँ और औरों को भी सिखाएँ। तो इसका जो विषय रखा गया है वो ये रखा गया है कि डिजिटल भुगतान को अपनाएँ और दूसरों को भी सिखाएँ या औरों को भी सिखाएँ। तो जैसे कि कई बार आपने भी ऐसा किया होगा कि फोन पे किसी से सीखा होगा कि कैसे चलाते हैं इसको, कैसे डाउनलोड करते हैं। तो यानी कि आप खुद भी डिजिटल लेन देन सीखिए और लोगों को भी सिखाइए, क्योंकि जितने ज्यादा लोगों को सिखाओगे उतना ही ज्यादा डिजिटल लेन देन को क्या मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा। तो ये जो इंपॉर्टेंट अभियान है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आरबीआई के द्वारा। डिजिटल लेन देन को क्या देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए इसका जो विषय रखा गया है डिजिटल भुगतान को खुद भी अपनाएँ और औरों को या दूसरों को भी सिखाएँ। तो इसके अलावा और तो आरबीआई है यहाँ पर कनेक्टेड प्रश्नों में, तो आरबीआई की हम चर्चा बहुत ज्यादा कर चुके हैं, बहुत बार पढ़ चुके हैं इसको, सबको पता है आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, 1 अप्रैल 1935 को। कौन से कमीशन की सिफारिश पर? यंग हिल्टन कमेटी की सिफारिश पर और आरबीआई की स्थापना कहाँ हुई थी? कलकत्ता में, लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस में इसका मुख्यालय कहाँ स्थानांतरित किया गया था? मुंबई में। तो आरबीआई की हम बहुत व्यापक तरीके से बहुत बार चर्चा कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर ये जो बाकी चीजें हैं वो नोट कर लीजिए फटाफट से। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य हेतु केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक पहल के तहत एक अनूठा डाक कवर जारी किया गया है? काफी इंपॉर्टेंट पहल है गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक और बहुत ज्यादा सुर्खियों में रहा है, पूछा जा सकता है। गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक, तो इस पहल के तहत जो केंद्रीय रेलवे मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, तो उनके द्वारा एक अनूठा डाक कवर जारी किया गया है और वो किस राज्य के लिए जारी किया गया है? ऑप्शन है सिक्किम, हिमाचल, हरियाणा या फिर पंजाब। तो फटाफट से राइट आंसर बता सकते हो इसका। तो नोट कीजिए, गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक किसके लिए? सिक्किम के लिए।
तो सिक्किम राज्य की पहल है, तो उसी के लिए ध्यान रखना एक अनूठा, एक अनूठा डाक कवर, डाक कवर होता है, आप पता हो जो डाक वगैरह जो यूज की जाती है उसका जो कवर होता है, अनूठा डाक कवर जारी किया गया जिस पर, जिस पर सिक्किम के, सिक्किम की समृद्ध संस्कृति की झलक दिखाई गई है। यानी कि इस डाक कवर पर सिक्किम की जो समृद्ध संस्कृति है उसकी एक झलक दिखाई गई है। गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक, लेकिन इसको नाम गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक क्यों दिया गया? क्या इसका कम कलर ग्रीन है या फिर ये ऑर्गेनिक है? तो देखो इसका उद्देश्य ये है क्योंकि सिक्किम, ध्यान रखना जो मोस्ट इंपोर्टेंट बात आपके लिए, सिक्किम दुनिया का, और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसको स्टार कर लीजिएगा, सिक्किम दुनिया का प्रथम, प्रथम सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत जैविक कृषि वाला राज्य है। यह भारत का ही नहीं, दुनिया का पहला सौ प्रतिशत जैविक कृषि वाला जो राज्य बना है वो कौन बना है? सिक्किम बना है। इसके अलावा एक बात और ध्यान रखना सिक्किम के बारे में, यूएन, यूनाइटेड नेशन खाद्य एवं कृषि, यूनाइटेड नेशन खाद्य एवं कृषि द्वारा, यूनाइटेड नेशन, आप जानते हो यूनाइटेड नेशन के बारे में सब, तो यूनाइटेड नेशन खाद्य एवं कृषि द्वारा इसे future policy gold award, future policy gold award दिया गया। तो ध्यान रखना, यूएन के द्वारा भी एक इंपॉर्टेंट अवार्ड दिया गया है सिक्किम को, कौन सा? फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड। और ये इसके इसी कार्य के लिए दिया गया है कि दुनिया में जैविक कृषि को बढ़ावा देने में सिक्किम का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ध्यान रखना, सिक्किम की एक नई पहल है कौन सी? गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक। तो इसी पहल के तहत जो केंद्रीय मंत्री हैं कौन? अश्विनी वैष्णव, उनके द्वारा सिक्किम के लिए एक अनूठा डाक कवर जारी किया गया है। यह डाक कवर ऐसा है जिस पर सिक्किम की समृद्ध संस्कृति की झलक दिखाई देती है और सिक्किम दुनिया का 100% जैविक कृषि वाला राज्य है और यूएन खाद्य एवं कृषि द्वारा इसे फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड दिया गया है। तो चलिए नोट कर लीजिए इसको फटाफट से, नोट कर लीजिए फटाफट से। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाजरा महोत्सव, बाजरा महोत्सव का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया गया है? तो देखो, एक और बाजरा महोत्सव थोड़े दिन पहले भी आयोजित किया गया था, कहां पर? भोजपुर बिहार। याद कीजिए, याद आ गया होगा सभी को, भोजपुर बिहार में। इसके अलावा अब एक और बाजरा महोत्सव का आयोजन किया गया है और इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है? आगरा। तो इसका राइट आंसर क्या है? आगरा है। तो आगरा में भी बाजरा महोत्सव का क्या किया गया है? आयोजन किया गया है। कब? तो तारीख लिख लीजिए, 3 से 4 मार्च 2023। तो 3 से 4 मार्च 2023 को किसका बाजरा महोत्सव का आयोजन किया गया है? कहां पर? आगरा।
आगरा, यूपी। और आयोजन किसके द्वारा कराया गया है इसका? तो आयोजन कराया गया है केंद्रीय केंद्रीय खाद्य एवं प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा। तो आयोजन किसके द्वारा कराया गया है? केंद्रीय खाद्य एवं प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा। इसके मंत्री कौन है? पशुपति कुमार पारस। तो केंद्रीय खाद्य एवं प्रसंस्करण जो मंत्री हैं वो कौन है? पशुपति कुमार पारस। तीन से चार मार्च 2023 को आयोजन किया गया आगरा, यूपी में। उससे पहले एक बाजरा महोत्सव कहाँ हुआ था? बिहार में हुआ था। इससे पहले उड़ीसा में भी हुआ था मिलेट महोत्सव, और इसके अलावा जयपुर में भी होगा। क्योंकि सर आपको पता है 2023 को हम बहुत बार चर्चा कर चुके हैं, 2023 को किसके रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है? अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में। चलिए नोट कर लिया हो सभी ने तो बता दीजिए एक बार मुझे। नेक्स्ट है कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन राज्य मंत्री, ये क्वेश्चन अपन कर चुके हैं तो ये रिपीट हुआ है, ध्यान रखना। कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा दो दिवसीय सुशासन सम्मेलन पढ़ चुके हैं हम, पहला प्रश्न पढ़ा था अपन ने सुशासन सम्मेलन का, तो अगले पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो एक कथन है जो सही नहीं है इनमें से, या फिर है कि नहीं है वो डिसाइड करना आपको। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, पहला कथन। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की वर्ष, आपको हेडिंग डाल लेनी है कॉपी में, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की वर्ष 2023 हेतु, यानी अब की बार जो मनाया गया, theme digit all innovation and technology for gender equality रखी गई। तो इनमें से कौन सा कथन सही है?
कौन सा नहीं है, या फिर दोनों ही सही है या दोनों ही गलत है। तो पहला है एक और दो, दूसरा है केवल एक, तीसरा है केवल दो, और चौथा है न तो एक और नहीं दो। तो फटाफट से इसका राइट आंसर बता दीजिए। तो बहुत से लोग यहाँ ऑप्शन ए बता रहे हैं, लेकिन ऑप्शन ए राइट नहीं है। यहाँ पर राइट जो है वो है न तो एक और नहीं दो, क्योंकि ये पूछ क्या रहा है, कौन सा कथन सही नहीं है। दोनों कथन सही है, दोनों कथन क्या है, सही है। और ऐसे ही एग्जामिनर उलझ जाता है आपको, आते हुए गलती करते हो आप। इस प्रकार के प्रश्न बहुत पूछने लगे एग्जामिनर, तो ध्यान रखना। अब एक और दो कर देते आप, इसका मतलब दोनों गलत हो जाते। ये कर देते तो पहला गलत हो जाता, ये कर देते तो दूसरा, तो न तो एक और न दो, यानी कि दोनों सही हैं, दोनों क्या है, सही है। इसलिए ध्यान रखना अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस तो नोट कर लीजिए किस तारीख को, आठ मार्च को मनाया जाता है। नोट करना है आपको, सेम ये दोनों चीजें नोट कर लीजिए, आठ मार्च को मनाया जाता है। और इसकी थीम लिख लीजिए, फिर थीम लिख लीजिए digit all innovation and technology for gender equality. प्रथम बार मनाया गया था, शुरुआत आपसे पूछे तो उन्नीस सौ पिचहत्तर, शुरुआत भी ध्यान रखना हो तो उन्नीस सौ पिचहत्तर, तो नोट कर लीजिए आठ मार्च को मनाया जाता है। Theme digit all innovation and technology for gender equality.
चलिए तो नोट कर लिया होगा सबने, digital innovation and technology for gender equality. Next है अगला प्रश्न, अट्टुकल पोंगला उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो अट्टुकल पोंगला उत्सव मनाया जाता है किस राज्य में? केरल में। किसमें मनाया जाता है? केरल में। तो अट्टुकल पोंगला उत्सव, तो बात करें अट्टुकल पोंगला उत्सव की तो तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम केरल में क्या किया गया है, इसको मनाया गया। और ध्यान रखना ये दस दिवसीय, दस दिवसीय क्या है उत्सव। तो दस दिवसीय उत्सव है जिसको कहां मनाया गया है? केरल में मनाया गया है। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये, ये केवल महिलाओं द्वारा मनाया जाता है, ध्यान रखना, केरल में महिलाओं द्वारा मनाया जाता है। पोंगल कहां मनाया जाता है? पोंगल जो मेन होता है वो तमिलनाडु में। पोंगल उत्सव कहां मनाया जाता है? तमिलनाडु में। ये कहां मनाया गया है? केरल में। लिख लिया होगा सबने। इसके अलावा इसमें एक मंदिर भी है, वो भी नोट कर लीजिए आप। कौन से, यहां पर क्या होता है कि जो ये उत्सव मनाया जाता है, इस उत्सव के नौवें दिन, नौवें दिन जो महिलाएं हैं वो कौन से मंदिर में एकत्रित होती हैं? भगवती मंदिर में। तो सारी महिलाएं यहाँ पर दूर दराज से आती हैं और भगवती मंदिर में नव, जो इस त्योहार का नौवां दिन होता है उस दिन भगवती मंदिर, तो कौन सा मंदिर इसमें चर्चा में रहता है? भगवती मंदिर। तो कहां मनाया जाता है ये भगवती मंदिर? तिरुवनंतपुरम में। दस दिवसीय है और किसके द्वारा मनाया जाता है? केवल महिलाओं के द्वारा। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार 2023 के तहत लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार किसे दिया गया है? तो नेक्स्ट लिख लीजिए, आठवां राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार और आठवां राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार 2023।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है सिप्रा दास। कौन है? सिप्रा दास। तो आठवां राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार किसको दिया गया है? सिप्रा दास को। और ये इनको किसके द्वारा दिया गया है? केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया गया किसको? सिप्रा दास को। तो नोट कर लीजिए, आठवां राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार के तहत लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सिप्रा दास को दिया गया। किसके द्वारा? केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया गया। और इस पुरस्कार के तहत टोटल कितनी राशि दी जाती है? तीन लाख रुपए। कितनी राशि दी जाती है? तीन लाख रुपए। तो नोट कर लीजिए, आठवां राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार 2023 और इसके तहत लिखना लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सिप्रा दास। कौन से मंत्रालय द्वारा जाता, दिया जाता है? केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा। चलो आगे चलते हैं और अंतिम क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना में, भारतीय वायुसेना में front line combat, front line combat unit की कमान संभालने वाली प्रथम महिला अधिकारी है भावनाकांत, कैप्टन शालिजा धामी, कैप्टन भवानी सिंह या फिर कैप्टन नवनीत। तो इसका राइट आंसर है कैप्टन शालिजा धामी। तो नोट कर लीजिए कैप्टन शालिजा धामी। और फिर इसकी डिटेल आपके प्रश्न में है, ये रही भारतीय वायुसेना में। डिटेल में क्या लिखना है आपको?
कैप्टन शालिजा धामी। और लिख लीजिए इसके बारे में, भारतीय वायुसेना में फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट की कमान संभालने वाली प्रथम महिला अधिकारी हैं। सेम प्रश्न ही आपका क्या हो जाएगा, अब डिटेल हो जाएगी इसकी, किसकी? कैप्टन शालिजा धामी की। भावना कांत, भावना कांत की बात करें तो इसका भी नाम आपने सुना होगा। ये भारत के, भावना कांत के बारे में लिख लेना एक्स्ट्रा, भारत की प्रथम, भारत की प्रथम महिला फाइटर पायलट। तो भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला फाइटर पायलट कौन है? भावना कांत, जिनका नाम आपने खूब सुना होगा। और भारतीय वायुसेना में front line combat unit, front line combat unit होती है, यानी कि युद्ध में जो सबसे आगे जो मोर्चा होता है उसमें लड़ाकू विमान वगैरह उड़ाने वाली जो है, तो वो जो महिला पहली बनी है वो कौन बनी है? कैप्टन शालिजा धामी बनी है। ठीक है, तो नोट कर लिया होगा। तो आज के प्रश्नों में ज्यादा डिटेल्स नहीं थी, छोटे प्रश्न थे, इसलिए ज्यादा समय नहीं लगा है। तो ये थे आज के जो मेन दस बिंदु अपन ने पढ़े, हालांकि एक क्वेश्चन रिपीट हो गया था, तो नौ ही प्रश्न अपने यहाँ पढ़ चुके हैं। आगे बात करेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि।